दोस्तो वोट्साइब का इस्तेमाल तो आप सभी करते होगे लेकिन आपके मन में ही है सवाल जरूआया होगा कि आपके एक सिंगल क्लिक की मज़द से कैसे आपका मैसेज हजार किलोमेटर दूर बैठे दोस्त के पास असानी सब जाता है और जब आप उफ लाइन रहते हैं त दोस्तो वोट्साइब को समझने के लिए सबसे पहले आपको समझना पड़ेगा कि सर्वर क्या होता है दोस्तो सर्वर एक तरीके का कंप्यूटर होता है जिसके अंदर हम डाटा को सेव कर सकते हैं और सर्वर के थ्रू हम डाटा को अपने मोबाईल में वापस भी मंगा सकत दोस्तों जब भी आप किसी को message भेजते हैं आप जैसे ही send पर click करते हैं तो आपका message directly आपके friend की mobile पर नहीं जाता है वो message सबसे पहले जाता है WhatsApp के server पर और उसके बाद server पर वो store हो जाता है WhatsApp भी जो message को store करता है वो तीन तरीके से store करता है अगर आपका message है और अगर आपका friend online है तो chat server पर आपके message को store कर देता है अगर पर farm तो से उप्रेट होता है। दोस्तु माल लीजेए, AAppCaS themes online है तो आपका cat server पर जाएगा, और F employer online है वह message आपा friend तक होजाए матॉका उसके बाद, अगली चांस हो सकता है कि आपai friend जो है वह offline होजाए, तो दोस्तु तो आपके फ्रेंड द्वार से और आपका मैसेज से आपके मोबाइल में चला जाएगा और यहाँ से ओपना इन सर्वर से विलिट हो जाएगा अगर आप इमेजिस को भेजते हैं आपका सबस्क्राइब करता है इसके बाद मुल्टि मीडिया सर्फाइब मेसेज नुइक करता और इसलिए वहाद़ सकता ईसलिए जो between also विडियो इसके लिए अलगसे सरवर जोगी थोड़े कम Message को है इसलिए इसलिए और इस सब्हेब कि आपने एंकरिपषिंब होले में काई होगी आप दोस्तो जब भी आप किसी को WhatsApp पे मैसेज बेजते हैं तो आपका मैसेज एंक्रिप्ट हो जाता है यानि ऐसी लैंविज में कर्वट हो जाता है इसको कोई भी नहीं रीड कर सकता है क्योंकि आपने उसे एंक्रिप्ट करा है और आप जिस फ्रेंड को भेज रहे हैं सिर्फ वो दाटा शेर कर सकते हैं जिसे एड की क्वालिटी को इंप्रूब कर सकते हैं लेकिन अब करन्ट सिच्वेशन में जो Facebook है वो किसी भी हमाई डाटा को रीड नहीं कर पाता हूँ आपको जो मैसेज हो पूरी तरीके से एंक्रिप्टेड रहता है उसके बाद दोस्तों आपको म कको लंचे मोबाल में जाते हैं दोस तरीके से आपने उसे लोग किया अता आपको पास ही होती है दोस्तों आपको जो समझ तरीके से वर्क करता है अब आपको एम अच्छी प लगए तो इस ज्संते पर वीडियो के लिए इस चैनल को सोılarब कर देजी